Limra News, हम दिखाते हैं सच। देश प्रदेश की सभी सच्ची खबरों के लिए देखते रहिए Limra News.
देखिए, मोदी सरकार ने दिल्ली के दो करोड़ जनता के खिलाफ एक काला अध्यादेश पास किया है और मैं समझता हूं कि सभी राजनीतिक दलों ने उसका विरोध करने का फैसला लिया है। कांग्रेस पार्टी ने भी कल स्पष्ट रूप से कह दिया कि इस काला अध्यादेश का विरोध करेंगे पार्लियामेंट के अंदर जब राज्यसभा में ये आएगा। और ये स्वागत योग्य कदम है, हम इसका स्वागत करते हैं। आज विपक्षी दलों की मीटिंग में शामिल होने के लिए हम लोग जा रहे हैं। हमारे नेता अरविंद केजरीवाल जी, भगवंत मान जी, हम सारे लोग जा रहे हैं आज बेंगलोर की मीटिंग में। और आगे का एजेंडा उस मीटिंग में तय होगा कि आगे इस विपक्षी एकता को कैसे आगे बढ़ाना है, कैसे 2024 के लिए तैयारी करनी है, वो सारे विषय बैठक में तय होंगे। लेकिन जहां तक आम आदमी पार्टी का प्रश्न था, एक बहुत बड़ा मुद्दा हमारे लिए ये काला अध्यादेश है जो पांच सुप्रीम कोर्ट के जजों के खिलाफ, दिल्ली की जनता के खिलाफ और लोकतंत्र और संविधान के खिलाफ लाया गया है।
आप लोगों की एक डिमांड रही कि कांग्रेस पार्टी स्पष्ट रूप से इस पे अपना रुख स्पष्ट करे, स्पष्ट रूप से कहे, जैसे जीएनसीटीडी का उदाहरण दिया जा रहा है कि तब कांग्रेस के चौंतीस सांसद अनुपस्थित थे, कहीं इस बार भी ऐसा ना हो, तो क्या ये भी डिमांड रहेगी कि कांग्रेस व्हिप जारी करे या स्पष्ट रूप से कहे कि हम पूरी तरह से साथ देंगे?
अब देखिए, कांग्रेस पार्टी ने अगर कहा है कि वो इस मुद्दे पर साथ रहेंगे और इस अध्यादेश का विरोध करेंगे, तो मैं समझता हूं कि निश्चित रूप से उनके सारे सदस्य मौजूद रह के इस अध्यादेश का विरोध करेंगे जब बिल के रूप में आएगा।
क्या इस बैठक में आज और कल की बैठक में इस पे चर्चा होगी फिर से दोबारा अध्यादेश को लेकर के एजेंडा?
मैं समझता हूं अब कुछ बचा तो नहीं है, सारे दलों ने स्पष्ट कर दिया, कोई ऐसा राजनीतिक दल नहीं है जो इस बैठक में आ रहा है और जिसने कहा हो कि हम इसका विरोध नहीं करेंगे। सबने कह दिया है कि हम इसका विरोध करेंगे।
मंगलवार को एक तरफ आप लोगों की वहाँ पे 24 दलों की मीटिंग है विपक्षी दलों की, दूसरी तरफ दिल्ली में एनडीए की बैठक है, 30 दल जिसमें शामिल होंगे, एनडीए के नए स्वरूप को लेकर चर्चा हो रही है, तो कहीं 30 वर्सेस 24 ही 24 के रास्ते को कैसे देखते हैं?
देखिए, कम से कम भाजपाइयों ने अब यह स्वीकार किया कि उनको भी गठबंधन की जरूरत है। अकेले मोदी जी के चेहरे पर और अकेले मोदी के नाम पर करिश्मा करके हर चुनाव नहीं जीता जा सकता। ये तो खुद आरएसएस ने मान, मान लिया, उनके मुख्य पत्र ने लिख के दिया। तो दो गठबंधन के बीच में चुनाव होगा, एक BJP का एनडीए का गठबंधन और जो दूसरा गठबंधन इनसे चुनाव लड़ने के लिए बनेगा। अब जनता को यह तय करना है कि दोनों गठबंधनों में कौन सा गठबंधन उनके लिए अच्छा विकल्प दे सकता है। अच्छा विकल्प देने का मतलब है कि कौन सा ऐसा गठबंधन है जो महंगाई से राहत दे सकता है, बेरोजगारी से राहत दे सकता है, अशिक्षा से राहत दे सकता है, इलाज की, स्वास्थ्य की बदहाली से राहत दे सकता है, तो जो जनता के किसानों के फसल का दाम दे सकता है। क्योंकि नौ साल में तो हमने जो अनुभव किया वो बहुत ही पीड़ादायक रहा। साढ़े सात सौ किसान शहीद हुए, आज तक उनके फसल का दाम दोगुना नहीं किया गया। जो स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट लागू करने की बात कही गई थी, नहीं किया गया। अट्ठारह करोड़ नौकरियाँ देने की बात कही गई थी, नहीं किया गया। 2022 15 अगस्त तक सबको पक्का मकान देने की बात कही गई थी, नहीं किया गया। इस देश के अंदर महँगाई को खत्म करने की बात कही गई थी, नहीं किया गया। तो मैं समझता हूँ कि नए रोजगार का सृजन नहीं किया गया। भारत माता की रक्षा के लिए जो हमारी सेना दिन रात अपनी जान कुर्बान करके भी देश की रक्षा करती है, उस सेना को कमजोर करने का काम किया गया अग्निवीर के माध्यम से।
लेकिन इस पे BJP का
तो ये सारा जो मुद्दा है, लोकतंत्र का मुद्दा है, देश के संविधान का मुद्दा है, संघीय ढांचे का मुद्दा है, इन सारे मुद्दों पर, इन सारे विषयों पर मोदी जी की सरकार नौ वर्षों में पूरी तरीके से फेल साबित हुई है। उनका रिजल्ट जीरो है और इसके खिलाफ जो गठबंधन बनेगा वो देश के सामने एक नया स्वरूप, नया विकल्प लेके आएगा। तो मैं समझता हूँ कि उस पर लोग ज्यादा भरोसा करेंगे।
जी, लेकिन इस पे BJP का बयान आ रहा है जो कल कांग्रेस पार्टी ने घोषणा कर दी कि कांग्रेस और आम आदमी पार्टी अब इस मुद्दे पे एक साथ है। BJP के एक नेता है, उनकी आरपी सिंह, उनका बयान है कि ये केवल फोटो खिंचाने के लिए हाथ मिलाएँगे एक साथ, कांग्रेस BJP कभी एक साथ, कांग्रेस आम आदमी पार्टी कभी एक साथ नहीं आ सकती।
देखिए भैया, ऐसा है कि अभी मोदी जी ने सत्तर हजार करोड़ का घोटाला पकड़ा था भोपाल में और तीन दिन बाद उन्हीं घोटालेबाजों को उप मुख्यमंत्री और मंत्री बना दिया। आ, कल अभी एक गठबंधन इन लोगों ने किया है जिनके घरों पे लोग बुलडोजर चला रहे थे। तो अब तो मेरे ख्याल से दाऊद इब्राहिम का BJP में आना बाकी रह गया, बाकी तो हर तरह के व्यक्ति को ये शामिल कर रहे हैं। मोदी वॉशिंग पाउडर जब से आया है, वो तो मोदी वॉशिंग पाउडर की तो गारंटी है, चुटकियों में सारे दाग धुले, हत्या करो, लूट करो, डकैती करो, भ्रष्टाचार करो, सारे दाग मिटाए मोदी वॉशिंग पाउडर।
जी, एक
तो भाजपाइयों को कम से कम कुछ भी बोलने का अधिकार नहीं है कि कौन किसके साथ फोटो खिंचाएगा और कौन किसके साथ चुनाव लड़ेगा। हाँ, ये जरूर है कि पूरे देश में BJP एक्सपोज हुई है बुरी तरीके से, उसकी असलियत को लोग जान पाए हैं कि इनकी कथनी और करनी में जमीन आसमान का अंतर है।
इस मीटिंग का एक बड़ा जो एजेंडा है जिसे लेकर लगातार चर्चा हो रही है कि विपक्ष का एक साझा उम्मीदवार BJP एनडीए के खिलाफ खड़ा किया जाए, तो क्या दिल्ली और पंजाब को लेकर भी ऐसी चर्चा है और आप लोग क्या कांग्रेस के लिए ऐसी चर्चा करेंगे?
अब वो तो जब मैंने आपसे कहा कि जब मीटिंग में अन्य विषयों पर चर्चा होगी तब साफ हो पाएगा कि कैसे हम लोग 2024 के लिए तैयारी करेंगे या कैसे चुनाव में जाएँगे।
ऐसा प्रस्ताव होता है तो आम आदमी पार्टी तैयार होगी।
मैं कह रहा हूं प्रस्ताव होता है, क्या आम आदमी पार्टी कहती है नहीं कहती है, वो अभी से कुछ भी कहना ठीक नहीं है। आ, हर मीटिंग की, हर बैठक की अपनी एक गरिमा होती है, उसमें जो चर्चा होगी उसके बाद सामूहिक रूप से कोई फैसला होता है तो आप सबको जानकारी दी जाएगी उसकी।
एक दूसरा मुद्दा है दिल्ली में जिस पर लगातार चर्चा हो रही है, आपने भी सवाल उठाया, जो यमुना में पानी आया उसे लेकर कल मीनाक्षी लेखी ने एक बड़ा उस पर बयान दिया। उन्होंने कहा कि बीते दो साल में जो फ्लड कंट्रोल डिपार्टमेंट की बैठक होती है, जिसे सीएम हेड करते हैं बाढ़ को लेकर, उसकी कोई मीटिंग नहीं हुई और इतना पानी तो हमेशा छोड़ा जाता रहा है। हिमंत बिस्वा सरमा का बयान है कि अरुणाचल से भूटान से पानी आता है।
देखिए, ये भाजपाई जितने भी हैं, जितने जितने लोगों को वोट दिया है दिल्ली की जनता ने, सातों सांसदों से हिसाब मांगना चाहिए। और मैं तो बहुत हैरान हूं कि दिल्ली को डुबाने के पक्ष में मीनाक्षी लेखी जी खड़ी हैं। सारे के सारे सांसद अपने मुंह पे पट्टी बांध के बैठे हुए हैं। हमने तो प्रमाण सहित बताया ना कि 9 से 13 तारीख तक ईस्टर्न और वेस्टर्न कैनाल में जानबूझकर पानी नहीं छोड़ा गया। छह दिनों तक दिल्ली में बारिश नहीं हुई, बावजूद इसके एक तरफा दिल्ली में पानी छोड़कर गहरी साजिश के तहत केंद्र सरकार, मोदी सरकार और भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने दिल्ली को डुबाया। ये तो मैं पूरी जिम्मेदारी और आंकड़ों के साथ कह रहा हूं, लॉग सीट चेक कर लीजिए। और जब हमने ये मुद्दा उठाया उसके बाद ईस्टर्न कैनाल में भी पानी चला गया और वेस्टर्न कैनाल में भी चला गया। कैसे चला गया भाई, कैसे चला गया? जब हम लोगों ने विषय उठाया, अब आप देखिए लगातार जलस्तर नीचे जा रहा है। कैसे जा रहा है? तो ये ये सवाल है कि आप लोगों ने दिल्ली से दुश्मनी ठान रखी है, दिल्ली को बर्बाद करने पर तुले हुए हैं। अरे भाई, तीनों दिशाओं में अगर पानी आप डालते तो निश्चित रूप से न उत्तर प्रदेश का नुकसान होता, ना हरियाणा का होता, ना दिल्ली का होता। लेकिन अपनी राजनीतिक दुर्भावना के कारण आपने मन में ठान लिया कि सारा पानी दिल्ली की तरफ छोड़ दो, भले ही दिल्ली डूब जाए, भले ही दिल्ली बर्बाद हो जाए। और सातों के सातों सांसद इस काम में खड़े हैं अपनी पार्टी के साथ। उनके लिए पार्टी महत्वपूर्ण है, दिल्ली के दो करोड़ लोग महत्वपूर्ण नहीं है। क्यों नहीं सवाल पूछते ये लोग कि 9 से 13 तारीख तक एक तरफा पानी क्यों छोड़ा गया? इस पे कौन सवाल पूछेगा?